मुल्क भी मेरा है और फौज भी मेरी है चेर्में पी टी आई इम्रान खान ने बोल नियूस के प्रोग्राम तज्जिया में समी इबराहिम को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मैं कौम के लिए पिंडी जा रहा हूं और कौम मेरे लिए वहां आएगी आज मुझे एत्माद आ इम्रान खान ने कहा कि हमेशा मेरे जहन में था कि हमें खुद्दार तरक्की आफ़ता कौम बने आजात कौमें बड़े काम करती हैं हम चाहते हैं इदारे मजबूत हों क्योंके इदारे मजबूत होंगे तो मुल्क मजबूत होगा सब इदारों पर मेरिट में लोग लगने आप ये समझे हैं ये जो हग कोई खड़े रहना और हग को बोलना इस दूर से लगता है तनहा हो गया है लोग आप खान साब को देखें तनहा दिखाई देने सारी जमाते मिलकर उनके खिलाफ हैं लेकिन आज भी पाकिसान के अवाम उस हक्की अवास के पीछे जो है असी फिस इसी तरीके से बोल की कहनिया है बिलकुल अलग आपको तनहा दिखाई देगा हर जगा आपको खड़ावा नजर आए हटेगा नहीं किसी चीज से और उसके साथ भी 80% अवाम अगर आज आज आप देखें तो उसे बोल देख रही है जाली केस है ना ये हम पे उस वक्त बना और ये खुदी इन्होंने खुदी इन्वेस्टीगेशन की उसकी खुदी तफ्तीश भी की यानि किये कंप्लेनेंट भी है इन्वेस्टीगेशन ओफिसर भी है और इन्दा एंड इन्होंने फिर उसके बावजूद ये कोड में जमा कराया कि जी ये केस जाली केस था ये मे